श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। गुरुजी पंडित प्रदीप मिश्रा जी द्वारा बताए गए सभी उपाय हम इस चैनल पर करके बताते हैं ताकि आपको सभी उपाय आसानी से समझ में आ सकें। दोस्तों, चैत्र महीने की नवरात्रि चल रही है, बहुत ही पावन पर्व चल रहा है। माता रानी को खुश करने के बहुत ही शुभ अवसर हैं। अगर आप माता रानी को सच्चे मन से, श्रद्धा भाव से उनकी भक्ति करते हैं तो ज़रूर माता का आशीर्वाद प्राप्त होता है। गुरुजी ने नवरात्रि में एक उपाय बताया है। उपाय बहुत ही प्यारा उपाय है। अगर आपका धन कोई ले गया है, कोई पैसा ले गया है बहुत दिनों से, वो वापस नहीं कर रहा है या आपका धन कहीं अटका हुआ है, तो नवरात्रि के किसी भी दिन ये उपाय आप कर सकते हैं। नवरात्रि कोई सी भी हो, साल में जो चार नवरात्रि होती हैं तो उनमें से कोई सी भी नवरात्रि हो, आप उसमें ये उपाय कर सकते हैं। तो उपाय क्या है, पूरा वीडियो देख लीजिएगा फटाफट से, और वीडियो को देखकर आप ये उपाय ज़रूर से कर लीजिएगा। अगर धन नहीं आ रहा है तो भी ये उपाय बहुत ही लाभकारी है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आप वीडियो में देख रहे हैं आम के पल्लव लेने हैं, ठीक है। आम के पल्लव अभी आसानी से आपको मिल जाएंगे। और ये जो आम के पत्ते हैं, यहाँ पर आपको ग्यारह आम के पत्ते तोड़ने हैं, ठीक है। पत्ते कैसे भी हों, नए हों पुराने हों, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, सिर्फ आम के पत्ते हों। कोशिश करिएगा जो हरे वाले होते हैं ना वो ही लीजिएगा, क्योंकि ये जो होते हैं पत्ते ये थोड़े से पुराने हो जाते हैं और सूख के टूटने के आसार रहते हैं। तो आप ये वाले पत्ते ज़रूर से ले लीजिए। अब हम यहाँ पर ग्यारह आम के पत्ते लेंगे और उसके बाद हमको लेना पड़ेगा एक कच्चा सूत। कच्चा सूत मार्केट में आराम से इजीली हमें मिल जाता है पूजा की दुकान पर। तो कच्चे सूत से ये उपाय करना है और आम के पत्ते से उपाय करना है। ग्यारह आम के पत्ते ले लीजिए। यहाँ पर इस तरीके से वीडियो में देख रहे हैं आप, इस तरीके से सारे इकट्ठे कर लीजिए। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, जो कच्चा सूत है ना वो ले लीजिए। अगर कच्चा सूत्र नहीं है, मतलब कच्चा सूत नहीं है, तो आप जो कलावा होता है वो भी कच्चा सूत ही होता है, तो आप उसको भी ले सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने ग्यारह आम के पल्लव ले लिए हैं। अब ये जो कच्चा सूत है इसको ग्यारह बार हमें लपेटना है। इस बात का विशेष ध्यान रखना कि ग्यारह बार ही अब लपेटना रहेगा आपको। और ग्यारह बार लपेटने के बाद आपको क्या करना है, बीच के भाग में आप लपेट लीजिए। तो यहाँ पर मैं आपको जैसे वीडियो में दिखा रही हूँ इसी तरीके से आपको लपेट लेना है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है वो भी आप वीडियो में देख लीजिएगा। तो यहाँ पर गांठी मत लगाइएगा, आप इस तरीके से इसको पूरा लपेट लीजिए। तो मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ इस तरीके से, ठीक है। और उसके बाद आपको क्या करना है, अपने शरीर से इक्कीस बार उतार लेना है, ठीक है। इक्कीस बार अपने शरीर से उतारने के बाद आपको क्या करना है, जाना है आपको महादेव के मंदिर। कहाँ जाना है, महादेव के मंदिर जाना है। और फेस जो है, फेस डायरेक्शन वो आपको करना है उत्तर दिशा की तरफ।
और आपको बैठना है दक्षिण दिशा में, ठीक है। ये ग्यारह आम के पल्लव एक भी निकलने नहीं चाहिए, इस बात का विशेष ध्यान रखें। उसके बाद आपको लेना है शहद। अगर आपके यहाँ शहद है तो अच्छी बात है, शहद ले लीजिएगा। और ये दोनों चीज़ें लेकर आपको जाना है महादेव के मंदिर। आप किसी भी दिन कर सकते हैं, किसी भी समय पर कर सकते हैं। तो चलिए फटाफट से चलते हैं महादेव के मंदिर और फिर क्या करना है, कैसे चढ़ाना है वो भी आप देख लीजिएगा। उसके बाद आपको क्या करना रहेगा वो भी आप जानकारी जुटा सकते हैं इस वीडियो के माध्यम से। तो फटाफट से हम चलते हैं महादेव के मंदिर। और अगर किसी का, किसी के पास पैसा नहीं आ रहा है तो भी ये उपाय आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो आम का आगे का भाग है ना, उसमें आपको शहद डुबोना है, ठीक है। शहद में इस तरीके से आप डुबो लीजिएगा। ये देखिए जैसे वीडियो में दिखा रहे हैं, इस तरीके से डुबोने के बाद आपको क्या करना है, माता अशोक सुंदरी का जो स्थान है महादेव की शिवलिंग पर, उस पर रख देना है। कैसे रखना है वो आप देख लीजिएगा। इस तरीके से आपको रखना है। जो शहद वाला भाग है वो शिवलिंग की तरफ होना चाहिए और जो डंडी का भाग है वो जलाधारी की तरफ होना चाहिए। वीडियो में आपको स्पष्ट तरीके से दिखाया जा रहा है, आप वीडियो में देखकर कर सकते हैं ये उपाय। इस तरीके से आपको रख देना है और अपनी महादेव से मुराद ज़रूर बोल देनी है। और जो आपका है शहद, वो थोड़ा सा शहद आप किसी भी उसमें निकाल लेकर आ जाइएगा रुमाल वगैरह में। और जिस भी व्यक्ति से धन अटका है ना, उससे एक बार मिल ज़रूर लीजिएगा। हो सकता है आपका चैत महीने में ही पैसा उस व्यक्ति से मिल लीजिएगा और महादेव की कृपा से आपका जो पैसा है वो नवरात्रि में ही आ जाएगा, नहीं तो इस महीने में ही आपका अटका हुआ धन वापस आ जाएगा।